हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आर एस मैथ्स क्लासेस में। और देखिए आज हम लोग जो हैं इतिहास से रिलेटेड क्वेश्चंस लेके आए हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। और ये आधुनिक भारत के इतिहास से क्वेश्चंस हैं और बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस तो मतलब हम कम समय में जो है तैयार करेंगे। और ये काफ़ी टाइम जो है रिपीटेड भी क्वेश्चंस हैं, काफ़ी समय से पूछे भी जा रहे हैं एग्जाम्स में। तो ज़्यादा समय व्यतीत न करते हुए हम जो है क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। और जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये जो पार्ट होने वाला है वो पार्ट फर्स्ट होने वाला है, पार्ट फर्स्ट होने वाला है, ठीक है। पार्ट कौन सा है? फर्स्ट, याद रखिएगा। पार्ट सेकंड को देखना ना भूलिएगा, इसके बाद पार्ट सेकंड आएगा। चलिए क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। और पहला क्वेश्चन क्या है हमारा? इतिहास का पिता, इतिहास का पिता किसे कहा जाता है? तो हेरोडोटस को जो है इतिहास का पिता कहा जाता है। सेकंड क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट, सिंधु सभ्यता प्रसिद्ध थी, तो सिंधु सभ्यता जो है किसके लिए प्रसिद्ध थी? तो याद रखिएगा सुनियोजित शहर हेतु प्रसिद्ध थी ये सिंधु सभ्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिंधु सभ्यता के लोगों का व्यवसाय क्या था? तो कृषि ही करना उनका व्यवसाय था। और आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंधु वासियों का मुख्य फसल कौन सी थी? तो जौ और गेहूं, जौ और गेहूं, बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है ये, जौ और गेहूं ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कई बार एग्जाम्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्या है आपका? देखिए सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक पूर्व एवं पश्चिमी पुरास्थल है, तो याद रखिएगा आल आलमगीरपुर, आलमगीरपुर जो कि मेरठ में उत्तर प्रदेश में पड़ता है। और एक है सुतकांगे डोर, सुतकांगे डोर ये जो आप, आपका बलूचिस्तान में पड़ता है, ये दोनों हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिंधु सभ्यता का उत्तरी एवं दक्षिणी पुरा स्थल क्या है? तो याद रखिएगा मादा, मादा जो कि जम्मू कश्मीर अखनूर जम्मू जम्मू कश्मीर में पड़ता है। और दायमा दायमादाबाद ये अहमदनगर में महाराष्ट्र में पड़ता है, ठीक है। तो पूर्व और पश्चिमी की बात कर दी जाए तो आपका आलम आलमगीरपुर और सुतगांगे सुतकांगे डोर, और उत्तरी एवं दक्षिणी पुरा स्थल की बात कर दी जाए तो मांदा एवं दायमादापुर, दायमादाबाद, ठीक है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, हड़प्पा सभ्यता के बारे में सबसे पहले जानकारी दी थी, तो याद रखिएगा चार्ल्स मैसन थे जिन्होंने ये सबसे पहले जो है जानकारी दी थी, चार्ल्स मैसन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये अभी क्वेश्चन किया था, सबसे पहले जानकारी किसने दी थी? चार्ल्स मैसन ने की थी 1826 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे, तो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा की जो पुरातात्विक खुदाई कराई थी उसके प्रभारी जो थे वो कौन थे? तो सर जॉन मार, मार्शल जो है इनके इसके प्रभारी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हड़प्पा की सभ्यता है तो कांस्य युगीन सभ्यता है ये। कैसी सभ्यता है? कांस्य युगीन सभ्यता है हड़प्पा की सभ्यता जो है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं और नेक्स्ट क्या है आपका, सिंधु सभ्यता की लिपि थी, तो ये बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम्स में। चित्रात्मक लिपि थी सिंधु सभ्यता की लिपि कैसी थी? चित्रात्मक। आगे क्वेश्चन है, मिस्र के राजा कहलाते थे, तो फराओ ये मिस्र के राजा कहलाते थे, ठीक है, फराओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खरोष्टी लिपि लिखी जाती है, तो याद रखना दाएँ से बाएँ ये लिपि लिखी जाती है, खरोष्टी लिपि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आग का आविष्कार कब हुआ? तो पुरापाषाण काल में आग का आविष्कार हुआ था। नेक्स्ट आपका, सबसे पहले पालतू बनाया गया, तो कुत्ते को, कुत्ता जो जानवर है कुत्ते को सबसे पहले पा, पालतू बनाया गया था। नेक्स्ट है आपका, सिंधु घाटी सभ्यता थी, तो सिंधु घाटी सभ्यता जो है आगे ऐतिहासिक काल सभ्यता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हड़प्पा स्थित है, हड़प्पा कहाँ स्थित है? यानी किसी नदी के बारे में पूछेगा, हड़प्पा जो है वो किस नदी के किनारे जो है स्थित है, तो याद रखिएगा रावी नदी के तट पर स्थित है। ये कहाँ स्थित है? रावी नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट चलते हैं, सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह, तो याद रखिएगा ये बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है, लोथल। सिंधु घाट सिंधु सभ्यता की बात करें तो उसका प्रमुख बंदरगाह बंदरगाह जो पूछ लिया जाता है, और ऑप्शंस में मोहनजोदड़ो, लोथल ये होते हैं, तो लोथल है इसका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा के लोग अनभिज्ञ थे, हड़प्पा के लोग अनभिज्ञ थे, तो लोहे धातु से, यानी किस धातु से अनभिज्ञ थे, तो लोहे के बारे में वो कुछ नहीं जानते थे, तो लोहा इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पर प्रयुक्त रंग है, तो याद रखिएगा मिट्टी के बर्तन की बात करें हड़प्पा सभ्यता में, तो जो मिट्टी के बर्तन पर जो कलर लगाया जाता था, कलर तो जो कलर जो होता था वो कैसा होता था? रेड होता था। क्या होता था? रेड होता था, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्या है, सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह लोथल अभी बताया है। हड़प्पा के अनभिज्ञ थे लोग जो है वो लोहे से थे। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन प्रयुक्त रंग होता था वो लाल होता था। अगला क्वेश्चन इस पर चलते हैं, मृदभांड चावल के दाने मिले हैं, तो मृदभांड चावल के जो दाने मिले हैं वो लोथल से मिले हैं। कहाँ से मिले हैं? लोथल से मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सिंधु सभ्यता का सर्वमान्य काल था। सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें, सर्वमान्य काल की बात करें तो ये 2500 से और 1750 ईसा पूर्व तक रहा है, ठीक है। आगे याद करें, ये क्वेश्चन क्या है आपका, मोहनजोदड़ो, ये बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है, पूछा जाता है ये छोटे छोटे गवर्नमेंट एग्जाम्स में।
मोहनजोदड़ो जो है वो आपका पाकिस्तान में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्या है? हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन, ये अभी कराया था, ये भी अभी कराया था। लोथल से मिले हैं चावल के दाने जो मिले हैं मृतभांड के, और ये 2500 से 1750 ईस्वी तक इसका सर्वमान्य काल रहा था। मोहनजोदड़ो स्थित है कहाँ? पाकिस्तान में। नेक्स्ट चलते हैं। देखो मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, और ये खोज की थी राखल दास बनर्जी ने। राखल दास ने जो है ये खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नर्तकी की कांस्य मूर्ति मिली है, तो ये मोहनजोदड़ो से मिली है जो कि पाकिस्तान में स्थित है, मोहनजोदड़ो से, ठीक है। नेक्स्ट है सैंधव सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है, तो याद रखिएगा रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है। सैंधव सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत जो है वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त है, और ये अन्ना अन्नानागार है। क्या है? अन्नानागार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मोहनजोदड़ो खोज 1922 में, ठीक है, 1922 में जो खोज हुई थी उससे प्राप्त जो स्मारक मिला था, उस स्मारक क्या था? तो याद रखिएगा बृहत स्नानागार। क्या था? बृहत स्नानागार ये स्मारक था। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्या है? मेसोपोटामिया, आधुनिक नाम इराक का हड़प्पा की खुदाई की थी। एक यहाँ पे दिख नहीं रहा है क्वेश्चन, ठीक है, तो याद रखिएगा ये 1921-27, ये देख लेना यहाँ पे, ठीक है, थोड़ा कंफ्यूज मैं भी हूँ इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वेद पुराण तथा उपनिषद से लेकर, वेद पुराण और उपनिषद की बात करें तो देखो जो पुराणों की संख्या जो मानी जाती है रचना गुप्त काल में, ये अठारह पुराण है हमारे। कितने पुराण हैं? अठारह, एटीन पुराण हैं। और जो सबसे प्राचीन, जो सबसे पुराना पुराण माना जाता है वो मत्स्य पुराण माना जाता है। कौन सा पुराण? मत्स्य पुराण जो है सबसे प्राचीन है। अगला चलते हैं क्वेश्चन क्या है? पुराणों की रचयिता की बात करें तो उग्र श्रवा या फिर लोमहर्ष, ये दोनों थे, उग्र श्रवा और लोम हर्ष, ठीक है। वेदों और वेदांगों की, वेदों की संख्या की बात करें तो वेदों की संख्या चार है, चार वेद हैं आपके, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ये चार वेद हैं, ठीक है। और वेदांगों की बात करें, ठीक है, वेदांगों की बात करें तो छह वेदांग हैं। नेक्स्ट चलते हैं उपनिषद की संख्या, तो प्रमाण के तौर पर बात करें तो उपनिषदों की संख्या जो है वो थर्टीन है। क्या है? थर्टीन है। नेक्स्ट चलते हैं, अभी बताया उपनिषदों की संख्या कितनी है? थर्टीन। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान तो अल बरूनी, ये बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है। पुराणों का अध्ययन करने वाला जो प्रथम मुसलमान था वो अल बरूनी था, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, उपनिषद विषय वस्तु है, तो ये दर्शन का है, ठीक है। दर्शन जो वेदांग है आपके, छह दर्शन हैं वो वेद वेदांग है, तो ये दर्शन का उपनिषद विषय वस्तु है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्या है आपका?
ब्राह्मण संबंधित है, ब्राह्मण जो है कर्म कांड से संबंधित है, ठीक है। सबसे प्राचीन वेद की बात करें तो सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है और इसमें सूक्त जो है एक हजार अट्ठाईस है। और गद्य और पद्य वाला वेद की बात करें तो यजुर्वेद है। क्या है? यजुर्वेद। बात करें शतपथ ब्राह्मण संबंधित है तो ये यजुर्वेद से संबंधित है, शतपथ ब्राह्मण, ठीक है, यजुर्वेद से। और तंत्र मंत्र संग्रहित वेद में, यानी तंत्र मंत्र, मंत्र की बात करें तो ये अथर्ववेद में आता है। भारतीय संगीत का जनक जो वेद की बात करें, ठीक है, तो भारतीय संगीत का जनक जो है वो सामवेद को माना जाता है। और गायत्री मंत्र की बात करें तो गायत्री मंत्र ऋग्वेद से लिया गया है। इसके बारे में थोड़ा बता देता हूँ। देखिए गायत्री मंत्र जो है वो ऋषि विश्वामित्र जी हैं, उन्होंने जो है ऋषि मित्रा विश्वामित्र जी ने जो है ये गायत्री मंत्र लिखा है। और ऋग्वेद के ये तीसरे मंडल में मिलता है। कौन से मंडल में? थर्ड मंडल में ये गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है। दस मंडल हैं आपके, ठीक है, दस मंडल हैं, तो ऋग्वेद के तीसरे मंडल से इसका उल्लेख मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, देखो नेक्स्ट क्या है, गायत्री मंत्र के रचनाकार हैं विश्वामित्र। ये क्वेश्चन भी आ गया, विश्वामित्र हैं। गायत्री मंत्र समर्पित है तो सूर्य नाम के जो देवता हैं, सूर्य देवता को ये गायत्री मंत्र जो है समर समर्पित है, ठीक है। गोत्र शब्द मिलते हैं ये अथर्ववेद में मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भागवत धर्म के प्रवर्तक, भगवत धर्म, भागवत धर्म के प्रवर्तक की बात करें तो ये कृष्ण है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, भक्ति आंदोलन का प्रारंभ अलवर संतों ने किया है, ठीक है। आर्यों की, आर्यों के जानकारी के स्रोत कहाँ से मिलते हैं, ये पूछा जाता है क्वेश्चन। क्वेश्चन कैसे आ जाएगा कि आर्यों की जो जानकारी है उसके स्रोत जो हैं वो किस वेद से मिलते हैं, तो याद रखिएगा ये ऋग्वेद से मिलते हैं। और बात करें ऋग्वेद में सर्वाधिक बार वर्णित नदी, सर्वाधिक बार वर्णित जो नदी है वो आपकी सिंधु नदी है। कौन सी नदी है? सिंधु नदी। और पवित्र नदी की बात करें ऋग्वेद में पवित्र नदी तो वो सरस्वती नदी है। कौन सी नदी है? सरस्वती नदी। और प्रमुख देवता की बात करें ऋग्वेद में वर्णित प्र-, प्रमुख जो देवता हैं वो इंद्र, ठीक है। ऋग्वेद में सबसे बाद निर्मित मंडल, यानी जो ये सबसे नया मंडल है, नया मंडल है, नया मंडल सबसे बाद में ये निर्मित हुआ है, ये दसवां मंडल है, ठीक है। और ऋग्वेद में पूर्णतः सोम को समर्पित, यानी सोम को जो समर्पित जो अ, मंडल है वो नौवां मंडल है। अच्छा, बात करें सत्यमेव जयते की तो ये हम्म, चलो यहाँ है क्वेश्चन, ये भक्ति आंदोलन अलवर संतों ने, ये क्वेश्चन कर लिया आपने, ऋग्वेद से है आर्यों की जानकारी के। ऋग्वेद में सर्वाधिक बार वर्णित नदी सिंधु है, सरस्वती सबसे पवित्र नदी है। प्रमुख देवता की बात करें तो इंद्र का मिलता है।
ऋग्वेद में सबसे बाद यानी नया मंडल भी बात कर सकते हैं, ये सबसे नया मंडल सबसे बाद में ये जोड़ा गया है दसवां मंडल। और सोम को समर्पित कौन सा मंडल है वो नौवां मंडल है। सत्यमेव जयते लिखा गया है, वो मुंडो मुंडकोपनिषद से लिया गया है, ये जो है मुंडकोपनिषद से ये सत्यमेव जयते जो है लिया गया है। प्राचीन हिंदू विधि का लेखन वो मनु ने किया है, ठीक है। स्मृत ग्रंथों में प्राचीन है, सबसे प्राचीन स्मृत ग्रंथों की बात करें तो मनुस्मृति है जो सबसे प्राचीन है, ठीक है। आगे बात करें पुस्तक मिताक्षरा के लेखक हैं तो वे विज्ञानेश्वर हैं। क्या है? विज्ञानेश्वर। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब देखो आगे आ जाते हैं, आर्यों की बात करते हैं। आर्यों से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। तो आर्य से रिलेटेड क्वेश्चन क्वेश्चन है कुछ कि आर्यों का आगमन कब हुआ था, पूछा जाता है क्वेश्चन कि भारत में जो आर्यों का आगमन हुआ था वो कब हुआ था, तो याद रखिएगा पंद्रह सौ ईसा पूर्व ये आर्यों का आगमन हुआ था। आर्य सबसे पहले बसे कहाँ थे? तो पंजाब और अफगानिस्तान में, ठीक है। ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा जो थी, लैंग्वेज की बात करें ऋग्वैदिक आर्यों की, वो संस्कृति थी। क्या थी? संस्कृति। आर्य लोग भारत आए थे, वे मध्य एशिया से जो है भारत आए थे। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा जाता है। और शून्यवाद का प्रतिपादक की बात करें तो ये नागार्जुन थे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। चलो नेक्स्ट जो है जैन धर्म और बौद्ध धर्म से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, उनकी ओर चलते हैं। तो देखिए बुद्ध जो जन्म हुआ था गौतम बुद्ध जी का, वो कब हुआ था? लुम्बिनी में हुआ था, ये पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व हुआ था, ठीक है। और बात करें बुद्ध की मृत्यु की बात करें तो ये कुशीनगर में जो है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व इनकी जो है मृत्यु हुई थी। और इस मृत्यु की इस घटना को हम जो है क्या बोलते हैं, वो महापरिनिर्वाण। क्या बोलते हैं? महापरिनिर्वाण, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, बुद्ध के जो गुरु थे अलार कलाम, ये इनके गुरु थे, बहुत ज्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है। और गृह त्याग की, बुद्ध जो बुद्ध भगवान ये जो बुद्ध थे, इन्होंने जो गृह त्याग किया था उस घटना को क्या कहते हैं, तो महाभिनिष्क्रमण, महाभिनिष्क्रमण। और जो उन्होंने प्रथम प्रवचन दिया था, प्रथम उपदेश दिया था, इस उपदेश को हम धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये जो उपदेश दिया था प्रथम, ये आपका सारनाथ में दिया था, ठीक है। और बुद्ध के उपदेशों की बात करें तो ये पाली भाषा में मिलते हैं। किसमें मिलते हैं? पाली भाषा में, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्या है आपका, बुद्ध के पूर्व जन्म कथा, यानी पूर्व जन्म की जो कथा है उसे हम जातक के नाम से जानते हैं, जातक, ठीक है। और, और प्रथम बौद्ध संगति जो हुई थी गौतम बुद्ध जी की, वो कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईस्वा पूर्व, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। बात करें अजात अजात शत्रु के काल में राजगृह में चतुर्थ बौद्ध संगीत हुआ था, ये कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। जो चौथी बौद्ध संगति हुई थी ये कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। और जब शासक कौन था? ये अजातशत्रु। तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लिया जाएगा कि कुंडलवन कश्मीर में होने वाली चतुर्थ बौद्ध संगति किसके शासनकाल में हुई? तो अजातशत्रु के शासनकाल में हुई। या क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया जाएगा, अजातशत्रु के शासनकाल में राजगृह में चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी तो वो कहाँ हुई थी? तो कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। अच्छा, बात करें कनिष्क के समय में ये जो बौद्ध संगीति हुई थी, आयोजन स्थल जो था इसका, ये राजगृह के वैशाली में हुई थी, पाटलिपुत्र में और कश्मीर में, ठीक है, याद रखिएगा। अजंता की गुफाओं में किस ग्रंथ का चित्रण है? तो जातक। क्या? जातक, बौद्धों का जो पवित्र ग्रंथ है उसका चित्रण है, ठीक है। अच्छा, बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ क्या है? याद रखिएगा, बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ जो है वो आपका पिटक है। और बौद्ध धर्म का पूजा स्थल की बात करें तो ये आपका चैत्य मंडप है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, आजीविक, आजीविक एक धर्म था, ठीक है, और उसके प्रवर्तक की बात करें तो ये मक्खलि गोसाल थे, जिन जो आजीविक धर्म के प्रवर्तक थे। और सिखवाद का प्रवर्तन, प्रवर्तन की बात करें तो ये पंद्रह सौ ईसा ईस्वी में हुआ था, या सोलहवीं सदी में हुआ था ये। सूफी धर्म आंदोलन का विकास की बात करें तो नौवीं सदी में हुआ था ये। और बात करें इस्लाम के प्रवर्तक हजरम, हजरत मोहम्मद साहब का जो जन्म हुआ था वो 570 ईसा पूर्व हुआ था ईस्वी में, ठीक है, मक्का में हुआ था ये। अच्छा, बात करें जैन धर्म के प्रथम तीर्थक कौन थे तो ये ऋषभदेव थे, ठीक है। और अंतिम तीर्थर, तीर्थंकर की बात करें तो महावीर स्वामी थे, ठीक है। और इसका हो जाएगा आपका कल्पसूत्र। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्या है? महावीर जन्मे थे। महावीर कहाँ ज-, महावीर स्वामी का जो जन्म हुआ था वो 540 ईसा पूर्व ये वैशाली में हुआ था। और मृत्यु की बात करें तो ये पावापुरी में चार सौ तिरसठ, चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व हुई थी। कितने? चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, महावीर स्वामी जो है किस घराने से जो है संबंध रखते थे, किस घराने में? तो क्षत्रिय महावीर का जो है घराना था, क्षत्रिय कुल में ये जो है पैदा हुए थे, जन्म लिया था। प्रथम अनुयायी, इनके जो प्रथम अनुयायी की बात करें तो इनके प्रथम अनुयायी जो थे वो आपके जमाली, इन जो इनके दामाद थे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, महावीर और बुद्ध दोनों ने उपदेश दिया था तो मगध नरेश, ठीक है, मगध नरेश को। बिंबिसार के शासनकाल में जैन धर्म के त्रिरत्न, तो जो बिंबिसार था उसके शासनकाल में तीन रत, तीन रत्न थे, त्रिरत्न जैन धर्म के, उन्हें क्या कहा जाता था? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्या है, जैन धर्म के दो संप्रदायों की बात करें तो ये श्वेतांबर और दिगंबर, श्वेतांबर और दिगंबर। जैन धर्म का चरम लक्ष्य बात करें तो ये इसका चरम जो लक्ष्य था वो मोक्ष को पाना था, ठीक है, मोक्ष।
प्रथम जैन सभा जो हुई थी वो आपका 322 ईसा पूर्व में हुई थी, ठीक है। और बात करें आगे आगम ईसा मसीह का जन्म, ईसा मसीह की के जन्म की बात करें तो ये चार ईसा पूर्व जो है बेथलेहम में हुआ था, बेथले। ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया तो ये तैतीस ईस्वी में सूली पर चढ़ाया गया था। दिन शुक्रवार था, रोमन गवर्नर पोर्ट पोर्टियंस था उसके द्वारा, ठीक है। तो ये आज के क्वेश्चंस हो चुके हैं आपके, काफी ज्यादा क्वेश्चंस हो चुके हैं। और देखिए नेक्स्ट पार्ट जो है वो आपका वो आपका आ जाएगा, ये पार्ट वन हो चुका है, ठीक है। पार्ट टू का जो है आप वेट कीजिए, पार्ट टू भी जल्द ही आ जाएगा। और जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ शेयर कीजिए ताकि वे भी यहाँ से जो है बहुत कम समय में क्वेश्चंस जो है तैयार कर पाएँ। तो थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।